Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे रेलवे द्वारा प्रोवाइडेड कुछ Indirect Passenger Services. फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे कुछ Direct Passenger Services को। इसके बाद हम लोग रेलवे के ट्रैक के स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे। ये सभी topic exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं एंड अगर आप इनको किसी और कोचिंग मटेरियल में सर्च भी करेंगे तो आपको ये टॉपिक्स वहाँ पे नहीं पढ़ाए जाएंगे, ये कुछ पेड क्लासेस में ही पढ़ाए जाते हैं। सो इन टॉपिक्स को आप लोग बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए। अगर हम आपको ये सभी टॉपिक्स दे रहे हैं तो आप लोग इनका भरपूर इस्तेमाल करिए। इनसे एग्ज़ाम्स में दो से तीन नंबर के question ज़रूर आते हैं एंड बाकी बच्चों से आगे निकलने के लिए आपको ये सभी टॉपिक्स आने चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक करके इन सभी टॉपिक को समझते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कुछ Indirect Passenger Services को। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, Indirect Passenger Services में हम लोग बात करेंगे रेल मदद एप्लीकेशन के बारे में, श्रमिक कल्याण पोर्टल एंड रेल सहयोग पोर्टल, ये दोनों वेबसाइट्स हैं। फिर हम लोग बात करेंगे South Eastern Railway and RPF द्वारा चलाया जा रहा है वुमेन प्रोटेक्शन के लिए कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स जैसे कि ऑपरेशन माई सहेली एंड मेरी सहेली इनिशिएटिव। इन सभी के बारे में हम लोग समझेंगे कि सभी जो सर्विसेज है रेलवे इनडायरेक्टली पैसेंजर्स को प्रोवाइड करता है एंड सभी पैसेंजर्स को इनका लाभ मिलता है। तो इन सभी के बारे में जानना जरूरी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन सभी को एक एक करके हम लोग समझते हैं। सबसे पहला जो है हमारा रेल मदद एप्लीकेशन। रेल मदद एप्लीकेशन क्या है? ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जब भी ट्रैवल के समय किसी भी पैसेंजर को सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई भी मदद चाहिए, अगर उसको कोई सिक्योरिटी थ्रेट लगता है तो वो रेल मदद एप्लीकेशन पे अपनी कंप्लेन को तुरंत रजिस्टर कर सकता है या वो डायरेक्ट कॉलिंग भी कर सकता है। अगर उसको कंप्लेन रजिस्टर करने में टाइम लग रहा है सो डायरेक्ट कॉलिंग करके वो अपने कंप्लेन को रजिस्टर करवा सकता है। रेल मदद एप्लीकेशन कभी भी ट्रैवल के समय सभी लोगों को रखना चाहिए, खासकर अगर चाइल्ड हेल्पलाइन, अगर कोई भी आपको चाइल्ड ट्रैफिकिंग से, ट्रैफिकिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ें आपको दिखती हैं ट्रेन में, अगर आपको लगता है काफ़ी ग्रुप में कई लोगों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाया जा रहा है, सो अगर इस तरह की चीज़ों को रोकने के लिए हम इनिशिएटिव लेना भी चाहते हैं तो उस वक्त हमें समझ में नहीं आता कि हम किसको बताएं। सो रेल मदद एप्लीकेशन डायरेक्टली अगर आप चाइल्ड हेल्पलाइन से रिलेटेड इस तरह की कंप्लेन वहाँ पे करते हैं सो रेल मदद एप्लीकेशन आरपीएफ फोर्सेस को वहाँ पे भेज के जो भी पैसेंजर उस कंप्लेन को रजिस्टर करेगा उसके थ्रू उन चीज़ों को रोकेंगी जो भी चाइल्ड ट्रैफिकिंग से रिलेटेड हैं या कोई भी सिक्योरिटी थ्रेट अगर आपको लग रहा है तो उसको भी रेल मदद एप्लीकेशन डायरेक्टली रिस्पॉन्स करता है तुरंत। इन सभी चीज़ों का हम लोग को ध्यान रखना चाहिए एंड ये एप्लीकेशन भी आप लोगों को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके रखना चाहिए ट्रैवल के समय। ये काफ़ी यूज़फुल एप्लीकेशन है। इसका जो फुल फॉर्म है वो है mobile application for desired assistance during travel. Travel के समय जो भी हमको ज़रूरत या सहायता महसूस होती है उसके लिए मोबाइल एप्लीकेशन बनाया गया है एंड ये एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा यूज़फुल होता है वुमेन सेफ्टी के लिए खासकर, एंड जो हमारी चाइल्ड सेफ्टी है या प्रेगनेंसी के वक्त अगर कोई भी वुमेंस को कोई दिक्कत आ रही है या मेडिकल से रिलेटेड कोई भी इशू हो रहा है किसी भी पैसेंजर को, तो भी वो रेल मदद एप्लीकेशन से अपनी कंप्लेंट को रजिस्टर कर सकता है। आई होप इसके बारे में समझ गए होंगे। चलिए सेकंड जो हमारा पॉइंट है वो श्रमिक कल्याण पोर्टल के बारे में। श्रमिक कल्याण पोर्टल क्या है? जो हमारे कॉन्ट्रैक्टर्स पहले कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स की मिनिमम वेज को भी नहीं देते थे, उस चीज़ को रोकने के लिए श्रमिक कल्याण पोर्टल बनाया है। श्रमिक कल्याण पोर्टल के तहत सभी कॉन्ट्रैक्टर्स को अपने सभी कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स की डिटेल श्रमिक कल्याण पोर्टल पर डालनी होती है। इसके तहत रेलवे कई बार जो हमारे लेबरर्स हैं उनको डायरेक्ट सैलरी ट्रांसफ़र भी करता है, या अगर वो कॉन्ट्रैक्टर से इस चीज़ को करवाता है तो कॉन्ट्रैक्टर्स को हर महीने जो भी सैलरी उसने अपने लेबरर्स को ट्रांसफ़र की है उसकी डिटेल अपलोड करनी पड़ती है श्रमिक कल्याण पोर्टल पे। इससे जो हमारा जो सौ रुपये या दो सौ रुपये पर वेज पर डे की जो वेज है, अगर एक दिन का चार सौ रुपये अगर रेलवे दे रही है किसी लेबर को प्रोवाइड करने के लिए, सो कॉन्ट्रैक्टर पहले इन चीज़ों को ट्रांसफ़र करते थे तो वो क्या करते थे, चार सौ में से तीन सौ रुपये ही लेबर को देते थे और सौ रुपये अपने पास रखते थे। सो ये जो सौ रुपये की चोरी थी, इस चीज़ को रोकने के लिए श्रमिक कल्याण पोर्टल जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स हैं उनके हितों की रक्षा करने के लिए बनाया गया था। इसी तरह जो हमारा रेल सहयोग पोर्टल है वो भी बनाया गया है रेलवे स्टेशंस को अच्छे से मैनेज करने के लिए। कई बार क्या होता है कि हर एक रेलवे स्टेशंस पे जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो ज़्यादा होती हैं, जैसे क्लीननेस के लिए ज़्यादा वर्कर्स चाहिए, हमें जो वर्कर्स चाहिए एक स्टेशन को साफ़ सुथरा रखने के लिए वो रेलवे के स्टाफ से हमेशा ज़्यादा चाहिए होते हैं। रेलवे में उतने क्लीननेस वर्कर नहीं हैं जितने चाहिए। सो रेल सहयोग पोर्टल में क्या किया गया है, रेलवे सहयोग माँगता है कुछ कॉरपोरेट से, कॉरपोरेट्स का एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड होता है, अगर वो इस फंड को देते हैं सोशल कॉज के लिए अपने रेवेन्यू से, अगर कोई भी कॉरपोरेशन सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड देता है तो उसको टैक्स में छूट मिलती है एंड गवर्नमेंट इस फंड का इस्तेमाल करती है लोगों के हितों के लिए या लोगों के लिए कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए। सो इसी फंड का यूज़ रेलवे करता है अपने स्टेशंस की बेसिक एमिनिटीज़ को पूरा करने के लिए। सो रेल सहयोग पोर्टल पे डायरेक्टली वो हेल्प मांगता है किससे? कॉरपोरेशन से। इससे क्या होता है, जो हमारे रेलवे स्टेशंस हैं इनको हम साफ़ सुथरा रख सकते हैं एंड उस पर जितनी भी बेसिक फैसिलिटीज़ चाहिए, जैसे कि सिटिंग के लिए अरेंजमेंट, वाटर की फैसिलिटी, लाइटनिंग की फैसिलिटी, फैंस की फैसिलिटी, ये सारी फैसिलिटीज़ रेलवे प्रोवाइड करता है। जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो है साउथ ईस्टर्न रेलवे के द्वारा उठाया गया एक ऐसा कदम जो वुमेन्स के सिक्योरिटी से रिलेटेड है। साउथ ईस्टर्न रेलवे ने ऑपरेशन माई सहेली के नाम से एक इनिशिएटिव चालू किया है, जिससे जो हमारी वुमेन्स है उनके लिए वुमेन्स स्टाफ को रेलवे अपने ट्रेन्स में लगाता है। कई बार क्या होता है, वुमेन्स को ट्रैवल के दौरान अगर कोई दिक्कत होती है या उनके साथ कोई छेड़खानी होती है, सो वो मेल स्टाफ को नहीं बता पाती। सो ऑपरेशन माई सहेली के अंडर साउथ ईस्टर्न रेलवे ने एक कदम उठाया है जिसमें वुमेन्स की सिक्योरिटी के लिए वुमेन्स स्टाफ को भी रखा जाएगा। मेल स्टाफ तो होंगे ही, बट वुमेन स्टाफ ज़्यादा होंगी, ताकि जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो ईजिली डिस्कस कर सके, जिस भी वुमेन को कोई भी दिक्कत हो रही है वो बता सके। सो साउथ ईस्टर्न रेलवे ने ये कदम उठाया, ये आपको याद रखना है। एंड ऑपरेशन माई सहेली इसका नाम है। आपको ऑपरेशन माई सहेली एंड मेरी सहेली में कंफ्यूज नहीं करना है। Operation my Saheli south eastern railway चलाती है एंड मेरी सहेली इनिशिएटिव इसी तरह वुमेन्स की सेफ्टी के लिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो आरपीएफ है ये चलाती है। तो ये दोनों ऑपरेशन माई सहेली एंड मेरी सहेली, ये आपको याद रखना है कौन किसको चलाता है। आई होप ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। सो इमेजेस में भी आप देख सकते हैं, फर्स्ट जो हमारी इमेज है ये श्रमिक कल्याण पोर्टल की इमेज है। यहाँ पे सभी डाटा को अपलोड करना होता है हमारे कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स की। सेकेंड इमेज हमारी रेल सहयोग पोर्टल के द्वारा किस तरीके से स्टेशंस को ब्यूटीफाई किया जाता है या उनके लिए जो फंड रेस करना है वो सारा रेलवे यहीं से करता है।
जो हमारी थर्ड इमेज है वो ऑपरेशन माई सहेली जो हमारा साउथ ईस्टर्न रेलवे चालू किया है उसके वेबसाइट की इमेज है। फोर्थ इमेज हमारा आरपीएफ के द्वारा चलाया जा रहा इनिशिएटिव मेरी सहेली इनिशिएटिव की इमेज है। इन सभी बातों को बिल्कुल ध्यान रखिए, इनसे question एग्जाम में आएंगे एंड डायरेक्टली आपको याद होना चाहिए कि कौन सी पॉइंट कहाँ पे मैंने पढ़ी है एंड उससे रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें मुझे बिल्कुल सही से पता हैं, उसी हिसाब से आप लोग आंसर्स को टिक मारेंगे। सो चलिए ये सभी पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर और देखते हैं कुछ Direct Passenger Services को। चलिए Direct Passenger Services में हम लोग बात करेंगे आईआरसीटीसी के द्वारा बनाया गया rail connect, rail Sarathi, UTS app and SMS, WiFi and e Drishti and rail Drishti services के बारे में। ये सभी जो सर्विसेज हैं इनको हमारे पैसेंजर्स डायरेक्टली अवेल कर सकते हैं एंड इससे जो हमारी फैसिलिटीज़ है रेलवे जो पैसेंजर्स को प्रोवाइड करता है वो काफ़ी बढ़ जाती है। सो इन सभी टॉपिक को हम लोग एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले जो हमारा है वो आईआरसीटीसी का रेल कनेक्ट ऐप है। ये एक ऐसा ऐप है जिससे आप अपनी बोर्डिंग पॉइंट को चेंज कर सकते हैं। सपोज पहले आपने कोई एक ऐसा स्टेशन डाला है जहां का अगले स्टेशन से आप बोर्ड करने वाले हैं। सो अगर आप चाहें तो अपना टिकट होने के बाद भी आप अपने बोर्डिंग पॉइंट को इससे चेंज कर सकते हैं एंड उसका जो फेयर है वो आप थोड़ा सा दे के अगर उसमें कोई चेंजेस है तो आप देंगे और अगर चेंजेस नहीं होता है तो आपको नहीं देना है। सो आईआरसीटीसी के रेल कनेक्ट ऐप से आप इस चीज़ को कर सकते हैं। इसमें लेडीज़ तत्काल और प्रीमियम तत्काल इन तीन कोटास की बुकिंग भी आप इजीली कर सकते हैं। सो आईआरसीटीसी का रेल कनेक्ट ऐप बहुत ही इंपॉर्टेंट है पैसेंजर्स को डायरेक्ट सर्विस देने के लिए। इसी तरह जो हमारा नेक्स्ट ऐप है वो है रेल सारथी ऐप। ये एक ऐसा ऐप है जब आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो या ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हो, सो ये जो ऐप है आपके लिए हेल्पफुल होगा। ट्रेन की normal ticket bookings general quota से आप इजीली रेल सारथी ऐप से कर सकते हैं या फिर प्रीमियम तत्काल से भी आप कर सकते हैं। ये सभी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। सो इसी तरीके से अगर आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं, आपको क्लीनिंग करवानी है या मील ऑर्डर करना है, सो ये सभी रेल सारथी ऐप से आप लोग ईजिली कर सकते हैं। सो ये सभी ऐप आपको याद रखना है कि किससे हम क्या कर सकते हैं एंड किसका ये ऐप है। जैसे पहला आईआरसीटीसी का ऐप है, रेल सारथी इंडियन रेलवे का ऐप है, सो ये आपको याद रखना है। इसी तरह जो यूटीएस ऐप है वो भी इंडियन रेलवे का ऐप है। इसमें क्या होता है, जो जनरल का टिकट है, अब आपको जनरल के लिए खिड़की पे खड़े होके काफ़ी देर तक टिकट लेना पड़े, इससे अच्छा है कि आप डायरेक्टली मोबाइल से अपना जनरल का टिकट बुक कर लें।
पहले सिर्फ स्लीपर, एसी एंड इन्हीं टिकट्स को हम साइट या ऐप से बुक कर पाते थे, बट यूटीएस ऐप आने के बाद अपने जनरल का टिकट भी सभी लोग बुक कर सकते हैं ऑनलाइन। इससे क्या होता है, विंडोज़ पे जो बिजी है, काफ़ी विंडोज़ अगर बिजी हैं, सो टाइम लॉस ना हो पैसेंजर्स का, वो यूटीएस ऐप से ईजिली ये सारे काम कर सकते हैं। सो ये भी आपको याद रखना है, यूटीएस ऐप जनरल टिकट्स के लिए है। इसी तरह हमारा 2017 में आईआरसीटीसी ने एक एसएमएस सर्विस लॉन्च की थी। इससे क्या है कि आप ट्रेन के 5 डिजिट के नंबर को सेंड करिए 139 पे, आप डायरेक्टली पता कर सकते हैं कि आपकी ट्रेन इस वक्त कहाँ है और आपके स्टेशन पे कब तक पहुँचेगी। ये नेक्स्ट स्टेशन जो है वो भी बता देती है अभी कहाँ है और नेक्स्ट जो पॉसिबल स्टेशन हैं वहाँ तक पहुँचने का क्या टाइम है। सो ये 2017 में आईआरसीटीसी ने चालू किया है एंड इसमें सिर्फ आपको 5 डिजिट का नंबर सेंड करना रहता है 139 पे। इससे आपको जब वो ट्रेन रन कर रही है तो उसकी डिटेल आपके मोबाइल पे डायरेक्टली आ जाएगी। जिनके पास इंटरनेट नहीं होता या जिनके मोबाइल्स में इंटरनेट सपोर्ट नहीं करता, वो भी रेलवे की ट्रेन का स्टेटस ईजिली जान सकें। इसीलिए 2017 में आईआरसीटीसी ने ऐसे सर्विस को चालू किया है। नेक्स्ट जो है हमारा रेल वायर ब्रॉडबैंड वाईफाई। कई जगह आप लोग स्टेशंस में देखते होंगे इस तरह का आपको बोर्ड दिखाई देता होगा एंड अगर आप वाईफाई से कनेक्ट करेंगे तो वो एक अलग ही तरह का वाईफाई खुल जाता है, जिसमें सबसे पहले रेल वायर का पूरा एक पेज खुल जाता है, फिर वहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ता है जीमेल से। उसके बाद आप लोग अपनी जो इंटरनेट सर्विसेज है वो ले सकते हैं फ्री में। So rail wire broadband wifi जो है वो रेल टेल रेल वायर कंपनी का प्रोडक्ट है। ये कंपनी गूगल के द्वारा बनाई गई है इंडिया में इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए एंड रेलवे इसी कंपनी का यूज़ करता है। So rail wire broadband wifi Indian railway के द्वारा लॉन्च प्रोडक्ट है। ये कई स्टेशंस पे लग रहा है। मैक्सिमम स्टेशंस अभी जो बड़े-बड़े जितने भी स्टेशंस हैं जहाँ पे भीड़ ज़्यादा होती है वहाँ पे आपको ऐसी वाईफाई सर्विसेज मिल जाएंगी। कोई भी पैसेंजर अपना जो टाइम है वो ईजिली पास कर सकता है इंटरनेट का एक्सेस लेकर। अगर उनका इंटरनेट अंदर काम नहीं कर रहा है स्टेशन के तो भी इस वाईफाई का आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट इसी तरह का हमारा पोर्टल है ई दृष्टि पोर्टल। ई दृष्टि पोर्टल ये टॉप मैनेजमेंट के लिए पहले बनाया गया था, बट ई दृष्टि के कुछ सर्विसेज हैं जो कॉमन सिटीजन भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप जान सकते हैं जो रेलवे की अर्निंग है वो कितनी है, इस साल की कितनी अर्निंग रेलवे को हुई है, किस सेक्टर से ज़्यादा हुई है, फ्रेट से ज़्यादा हुई है या पैसेंजर ज़्यादा हुई है, और कितने डॉलर्स में वो अर्निंग हुई है या कितने रुपीस में, ये सारी चीज़ें वहाँ पे आपको दिखती हैं। प्लस ट्रेन के पंक्चुअलिटी, कितनी ट्रेन्स लेट हुई इस साल, कितनी ट्रेन समय पे पहुंची, ये सारी डिटेल आपको ई दृष्टि ऐप पर दिखेगी, सॉरी ई दृष्टि पोर्टल पर दिखेगी। इसी तरह हमारे एक इसी का एक्सटेंशन है ई दृष्टि का, रेल दृष्टि। रेल दृष्टि क्या है? रेल दृष्टि में आप कुछ वीडियोस को भी देख सकते हैं जो डायरेक्टली आपको कनेक्ट कर देता है रेलवे के किचन से। सपोज आप देखना चाहते हैं कि मैं जो खाना ऑर्डर कर रहा हूँ वो जिस किचन से आ रहा है वहाँ पे किस तरीके से वो खाना बन रहा है, तो उस किचन के सीसीटीवी को आप एक्सेस कर सकते हैं रेल दृष्टि पोर्टल से। चलिए, आई होप ये सारे पॉइंट आपको बिल्कुल समझ में आ गए होंगे। मैंने एक एक पॉइंट को आपको समझा दिया, किस ऐप को किसने लॉन्च किया है, इनसे कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आपके क्वेश्चंस इन्हीं पॉइंट से आते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं, इसलिए इन सभी पॉइंट्स को बिल्कुल अच्छे से आप लोग देख के याद करके जाइएगा और बिल्कुल इसके नोट्स भी बनाइए। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर और समझते हैं Rail Track Structure को। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं एक रेलवे ट्रैक का स्ट्रक्चर किस तरीके का होता है। हमारे इंडिया में हर जगह कहीं पे भी आप देखिए आपको अलग-अलग तरीके के रेलवे ट्रैक्स दिखते हैं। कई जगह के जो ट्रैक्स होते हैं उसमें जो स्लीपर, स्लीपर मतलब जिस पे जो हमारे रेल लाइन्स है वो बिछी रहती हैं, ये हमारा स्लीपर होता है। सो स्लीपर कई जगह आपको वुडन दिखेगा एंड न्यू जो हमारे ट्रैक्स बन रहे हैं वहाँ पे आपको कंक्रीट स्लीपर्स दिखते हैं। इसी तरह कई जगह आपको दिखेगा जो हमारी रेलवे लाइन्स वो बहुत पुरानी हो चुकी हैं और उनको धीरे-धीरे रिप्लेस किया जा रहा है, और कई जगह आपको दिखेगा पुरानी होने पर भी कई लाइन्स को अभी तक रिप्लेस नहीं किया जाता है। सो इन सभी के पीछे जो रीजंस हैं एंड इनका जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से होता है इसको हम लोग समझेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं किसी भी रेल लाइन को बिछाने के लिए हम लोग थ्री स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं। फर्स्ट स्ट्रक्चर होता है हमारा सब ग्रेड। सबसे नीचे जो हम लोग यूज़ करते हैं उस बेसिक स्ट्रक्चर को या किसी रेल लाइन का जो हम कह सकते हैं नींव जो होगा वो होगा हमारा सब ग्रेड। सब ग्रेड मटेरियल अधिकतर ऐसी चीज़ों से बना होता है जो सॉलिड होती हैं, जैसे इसमें कई बार जो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट है, हमारी सॉइल है या हमारी गिट्टी, हमारा कोयला, इन सभी को मिला के हमारा सब ग्रेड मटेरियल बनाया जाता है। सब ग्रेड मटेरियल एक रेल लाइन का ऐसा नींव होता है जिसपे ऊपर की सारी लाइन रखी होती है।
सो जो हमारा सब ग्रेड है कि सबसे नीचे होता है, इसी के ऊपर हम लोग लाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। सो इसके ऊपर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक ब्लास्ट बनाते हैं। ब्लास्ट, ब्लास्ट क्या होता है, ये भी सब ग्रेड के तरह ही होता है, बट इसकी जो ऊंचाई होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, लगभग 0.3 मीटर एक ब्लास्ट की ऊंचाई रखी जाती है। ब्लास्ट किस चीज़ से बना होता है, ये ब्रोकन स्टोन, ग्रेवल, मूरम, कंकड़, सैंड एंड कोल, इन तरह की जो चीज़ें होती हैं जिसमें कुछ सॉलिडिफिकेशन होता है, जो मजबूती प्रोवाइड कर सकी सकती है हमारे बेस को, उन चीज़ों को मिलाकर हम लोग बलास्ट का मटेरियल बनाते हैं। सो बलास्ट का मटेरियल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये किन चीज़ों से बनता है। एग्ज़ाम में डायरेक्ट question इस पे भी आ सकता है कि जो बलास्ट का मटेरियल है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ होती हैं एक रेलवे ट्रैक को बनाने के लिए। सो इन सभी चीज़ को आपको याद रखना है। जो हमारे कंकड़ पत्थर हैं, जो हमारा टूटा हुआ कोई पत्थर होगा जो नेचुरल फॉर्म में होगा, हमारा सैंड, कोल, मूरम, ग्रेवल, ये सभी चीज़ों को यूज़ करके हम लोग ब्लास्ट का मटेरियल बनाते हैं। फिर जब हमारा ब्लास्ट का मटेरियल बन जाता है तो इसके ऊपर हम लोग स्लीपर रखते हैं। स्लीपर जैसे मैंने बताया, रेल लाइन जिस हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रखी जाती हैं, जो हॉरिजॉन्टल पैटर्न हम लोग बनाते हैं, इसको हम लोग कहते हैं स्लीपर। आप लोग कभी भी ये मत बोलेगा कि हम स्लीपर वो समझते हैं जो हमारे कोचेस होते हैं, वो स्लीपर कोचेस होते हैं। स्लीपर जो एक्चुअली में होता है वो जो रेल लाइन है जिसके ऊपर बैठाई जाती है उसको स्लीपर कहते हैं। सो स्लीपर हमारा कैसा होता है, कई बार वुडन का बनता है और कई बार कंक्रीट का बनता है। जब हम वुडन का स्लीपर इस्तेमाल करते हैं तो उसकी भी एक खासियत होती है एंड कंक्रीट के स्लीपर की भी एक खासियत होती है। वुडन स्लीपर जो होते हैं वो जल्दी टूट नहीं सकते, लेकिन जो हमारा ये कंक्रीट स्लीपर है अगर इसमें ओवरलोडिंग होगा सो इनके क्रैक होने की संभावना थोड़ी बहुत होती है। बट अगर स्ट्रेंथ वाइज बात करें सो कंक्रीट स्लीपर ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं वुडन स्लीपर से। बट वुडन स्लीपर की जो बॉन्डिंग है वो ऐसी होती है कि वो जल्दी टूटते नहीं है। प्लस इनके ऊपर जो पेंट किया जाता है या इनका जो प्रिवेंशन किया जाता है वो भी ऐसा होता है कि वो इन वुडन स्लीपर्स को जल्दी टूटने नहीं देता। कई ओल्ड ट्रैक्स पे आप देखेंगे आज भी वुडन स्लीपर्स लगे हुए हैं, सालों से लगे हुए हैं, बट वो एक भी स्लीपर आपको टूटा हुआ नहीं दिखेगा।
बट हमारा कंक्रीट स्लीपर कभी-कभी ऐसा होता है कि ओवरलोडिंग के बाद कंक्रीट स्लीपर में कई क्रैक्स आ जाते हैं। टूटते तो ये भी नहीं है, ये भी काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, बट क्रैक्स आने की संभावना कंक्रीट स्लीपर में होती है। जो हमारा कंक्रीट स्लीपर है ये ज़्यादा यूज़ होता है क्योंकि इसकी हम लोग ईजिली जो है क्लीनिंग कर सकते हैं। अगर हम लोग अपने रेलवे ट्रैक्स को क्लीन रखना चाहते हैं सो हमारा जो कंक्रीट स्लीपर है इसके ऐसे ट्रैक्स पे जिसमें कंक्रीट स्लीपर यूज़ होता है वहाँ पे क्लीनिंग जल्दी हो सकती है। जो हमारे रेलवे स्टेशंस हैं वहाँ पे हर एक स्टेशंस पे हमेशा कंक्रीट स्लीपर यूज़ होता है क्योंकि वहाँ पे जो ट्रैक्स है वो बिल्कुल गंदा नहीं होना चाहिए। कई लोग उसको हमेशा पार करते रहते हैं, उसमें कचरा नहीं जमा होना चाहिए। सो इस तरीके की चीज़ें जो है रेलवे ट्रैक जो स्टेशंस पे यूज़ होंगे वो हमेशा कंक्रीट रहेंगे। बट कुछ जो पुरानी लाइंस अभी भी हैं जो हमारे रेल लाइन से जो दो स्टेशंस के बीच में होंगी वहाँ पे कई बार वुडन स्लीपर्स भी होते हैं। सो इस तरीके से आप लोगों को ये याद रखना है कंक्रीट स्लीपर और वुडन स्लीपर की जो डिफरेंस है। एक बात आप लोगों को याद रखना है, जब ये स्लीपर्स के ऊपर हम लोग रेल लाइंस को बिछाते हैं सो इनको हम लोग को प्रॉपर वेल्डिंग करना पड़ता है थोड़ी थोड़ी दूर पे। हर एक रेल लाइन दूसरे रेल लाइन से कनेक्ट होती है बाय वेल्डिंग। सो इन वेल्डिंग्स को जो किया जाता है वो थर्माइट वेल्डिंग का इस्तेमाल करते हैं। थर्माइट वेल्डिंग का क्यों करते हैं? थर्माइट वेल्डिंग की जो खासियत होती है इसमें हमको कोई भी एक्स्ट्रा करंट लेके नहीं आना पड़ता कहीं से कि हमको कोई एक्स्ट्रा करंट चाहिए कि हम लेके आए तभी हम वेल्डिंग कर सकते हैं। हमको हीट जनरेशन के लिए कोई करंट नहीं चाहिए। हमारे पास जो एल्युमिनियम का पाउडर होता है वो हम सीधा हमारे इस रेल लाइन पे डालते हैं। जो इसका ऑक्साइड होता है, आयरन ऑक्साइड जो बन जाता है रेल लाइन्स पे, उससे रिएक्ट करके हमारे ये एल्युमिनियम पाउडर बहुत ज़्यादा हीट क्रिएट करता है, जिसके वजह से डायरेक्टली हम उस एल्युमिनियम पाउडर को पोर कर सकते हैं जो भी गैप हमारा है। सेकंड इमेज में इस चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान से देख सकते हैं। सेकंड पॉइंट है हमारा रेलवे ट्रैक्स को होने वाले वियर लॉसेस के बारे में। देखिए कई बार क्या होता है, जब हमारी ट्रेन्स किसी ट्रैक पर चलती रहती हैं चलती रहती हैं सो उन ट्रैक्स का जो वेट है वो धीरे धीरे घटते घटने लगता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो फ्रिक्शंस की वजह से हीट जनरेट होती है, सो जो हमारा मटेरियल है वो कई बार धीरे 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 वो निकलने लगता है। सो जो वियर लॉसेस होते हैं, वियर लॉसेस मतलब ट्रेन्स के चलने से जो लॉसेस हो रहे हैं ट्रैक्स को, वो मैक्सिमम अलाउड होते हैं पाँच परसेंट। सपोज एक हमारा ट्रैक हंड्रेड के जी का था, सो हम जितना भी लॉस करेंगे ट्रेन्स को चलने से, जो भी हमारा मटेरियल लॉस होगा फ्रिक्शन की वजह से, वो पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब रेलवे ट्रैक्स का जो वेट है अगर ओरिजिन में सौ किलो था तो धीरे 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 अगर वियर लॉस हो रहा है सो 95 केजी तक आते आते उसको अलाउड है कि 95 केजी तक हम लोग उसको रख सकते हैं। इतना लॉस रेलवे ट्रैक्स का झेला जा सकता है, कोई भी ट्रेन झेल सकती है अपने लोड को। बट अगर ये लोड हमारा जो है वो वियर लॉसेस को बढ़ा देता है, अगर वो दस परसेंट का लॉस कर देता है, सौ के जी का ट्रैक अगर हमारा नब्बे के जी का हो गया है, सो नब्बे के जी का जो लॉस है उसको अब हम लोग और नहीं इस्तेमाल कर सकते। उस ट्रैक को हम लोग तुरंत रिप्लेस कर देंगे। नब्बे के जी वाले ट्रैक को हम लोग तुरंत हटाएंगे क्योंकि उसका जो वियर लॉस है वो टेन परसेंट से ज़्यादा है। सो इस बात को बिल्कुल समझ लीजिए, फाइव परसेंट का ट्रैक हम लोग यूज़ कर सकते हैं फाइव परसेंट लॉस तक, एंड टेन परसेंट के बाद उसको किसी भी सर्कमस्टेंस में यूज़ नहीं करना है। फाइव परसेंट से ही अलार्मिंग पॉइंट आ जाती है एंड टेन परसेंट के काफ़ी पहले उसको हटा देना है। सो इस दोनों बात को याद रखिएगा। जो हमारी लास्ट पॉइंट है वो काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिससे ट्रेन्स के एक्सीडेंट काफ़ी बार इंडिया में होते हैं। देखिए क्या होता है, जब हमारी गर्मियों का मौसम होता है या किसी भी ट्रैक्स पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, कई ट्रेन्स वहाँ से गुजरती हैं, सो उन ट्रैक्स पे हीट जनरेशन ज़्यादा होता है। उसके वजह से क्या होता है कि जो हमारे ट्रैक्स हैं उनकी मिस अलाइनमेंट हो जाती है। बकलिंग, इसके लिए जो वर्ड यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं बकलिंग। ये बेंडिंग वर्ड नहीं है, ये एक बकलिंग वर्ड है। बकलिंग कैसा होता है, सर्प की आकृति, जो सांप की आकृति है लगभग वैसा जो हमारा ट्रैक्स है वो हो जाता है। बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा ट्रैक बिल्कुल जो होता है, जैसे कोई भी हमारा स्नेक या सांप है वो जिस तरीके से चलता है उसी तरीके से हमको ट्रैक्स दिखाई देंगे। थर्ड इमेज में आप देखिए जो हमारा ट्रैक वो बिल्कुल ऐसे घूम चुका है कि अब इसको कोई भी ट्रेन अगर इस पे आ जाती है तो वो सीधा ट्रैक से नीचे आ जाएगी। सो अगर किसी भी ट्रैक की बकलिंग हो जाती है हीट जनरेशन की वजह से, सो ट्रेन का एक्सीडेंट जो है वो होना तय हो जाता है। सो बकलिंग की वजह से जब भी हमारे डी रेलिंग ऑफ ट्रेन्स होती है, सो इन चीज़ों को रोकने के लिए हमको प्रॉपर चेकिंग करनी पड़ती है हमेशा ट्रैक्स की, कि जब हीट जनरेशन ज़्यादा होती है या जब हमारा समर का सीज़न चलता है या कोई हमारा ट्रैफिक जो रूट है जहाँ पे ट्रेन ज़्यादा चलती हैं, सो वहाँ पे हर समय जो हमारे टीम मेंबर्स होते हैं इन चीज़ों को चेक करने के लिए वो हमेशा देखते हैं एंड ऑल द टाइम इस बकलिंग के सिचुएशन को रिड्यूस किया जाता है। इसको रिड्यूस करने के लिए अभी कोई भी प्रॉपर ऐसा तरीका नहीं आया है। सिर्फ एक तरीका अभी तक ये है कि अगर हम ट्रैक्स को क्लीन रखें तो हमारी बकलिंग की समस्या कम होती है। अगर हमारा ट्रैक्स क्लीन होता है तो उसमें हीट जनरेशन थोड़ी कम होती है। अगर हमारा ट्रैक्स डर्टी है तो उसमें हीट जनरेशन ज़्यादा होती है और डर्ट के वजह से हमारा जो बकलिंग की समस्या है वो ज़्यादा होगी। सो इसका जो सबसे अच्छा तरीका है अभी तक वो यही है कि हमको अपने ट्रैक्स को क्लीन रखना चाहिए। ट्रैक्स पे कोई भी डर्ट या कोई भी ऐसी चीज़ जमा नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से हीट जनरेशन ज़्यादा हो। सो इसी के वजह से हमको हर साल कई ट्रेन्स का एक्सीडेंट देखने को मिलता है। एंड पहले भी हमारे कई ट्रेन्स का एक्सीडेंट होता था। पहले तो जो हमारी मीडियम या नैरो गेज लाइंस थी उसमें तो बकलिंग और जल्दी हो जाती थी, सो उसमें ट्रेन एक्सीडेंट ज़्यादा होते थे। अभी ब्रॉड गेज लाइन जो है उसमें थोड़े कम होती है बकलिंग की समस्या। सो इन सभी बात को बिल्कुल ध्यान रखिए। बकलिंग क्या होता है, इसकी वजह से जो डी रेलिंग हो जाती है, ट्रेन पटरी से उतर जाती है। जो हमारा थर्माइट वेल्डिंग है या जो हमारा परमिसिबल लिमिट ऑफ वियर है किसी भी रेल ट्रैक का, इन सभी पॉइंट्स को बिल्कुल ध्यान रखिए। ये सभी पॉइंट्स एग्जाम में आते हैं एंड इन सभी पॉइंट्स से अगर आगे भी question आएगा तो आप लोगों को बिल्कुल पता होना चाहिए। तो आई होप ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। Thank you for watching this video. इस वीडियो की जो PDF है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ पे आप हमारा PDF डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में रहता है। अगर आप मुझसे कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में या टेलीग्राम चैनल पे वो डाउट को पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।